studyzonehub पर मैं सुधीर कुमार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर हाजिर हो गए हैं LESSON PLAN का फॉर्मेट। जी, आ, इस LESSON PLAN के फॉर्मेट जितने भी LESSON PLAN के पार्ट्स आते हैं, जितने भी पॉइंट्स आते हैं, उन सभी को आपके लिए क्लियर करेंगे, जिससे कि आपको LESSON PLAN बनाने में थोड़ी सी भी कठिनाई ना हो। तो चलिए हम एक एक करके इन सभी पॉइंट को, इन एक एक पार्ट्स को क्लियर करते हैं कि किस पार्ट्स में क्या लिखना है, किस पॉइंट में हम क्या लिखते हैं, ऑब्जेक्टिव क्या होता है, मोटिवेशन में क्या लिखा जाता है, वो समरी में क्या लिखा जाता है, क्वेश्चन कैसे इसमें लिखा जाता है, इन सभी को, को आपको इसमें वीडियो में क्लियर कराएंगे। और ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ आपको LESSON PLAN के फॉर्मेट दिखाने के बाद ही हम छोड़ देंगे LESSON PLAN को, नहीं, इसके बाद हम हर एक ट्रेड के लिए दो, लगभग दो आपको LESSON PLAN बनाकर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। फिटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, टर्नर हो, मशीनिस्ट हो, डीजल मैकेनिक हो, वेल्डर हो, जितने भी ट्रेड है, कोपा हो गया, तो इन सभी के आप क्या करेंगे, दो कितने दो LESSON PLAN आपको बनाकर प्रोवाइड करा दिया जाएगा, जिसको आप देखने के बाद आप अपना खुद का LESSON PLAN बहुत अच्छे तरह से बना सकते हैं। तो चलिए हम देर ना करते हुए इन सभी पार्ट्स को क्लियर करते हैं। इससे पहले हम आपको बता दें कि अभी तक आपने हमारे channel studyzonehub YouTube channel को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर ITI cits apprentice से संबंधित जॉब information के साथ साथ आपको स्टडी वीडियो भी प्रोवाइड कराया जाता है। तो देर ना करते हुए आज ही channel को Subscribe कीजिए। चलिए अपने टॉपिक पर आते हैं। टॉपिक पर आने से पहले देखिए जो सबसे ऊपर लिखा है वो है कि नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, मतलब N S T I. N S T I एक कॉलेज है जहां पर cits का कोर्स कराया जाता है और cits के एग्ज़ाम का टाइम टेबल भी निकल चुका है, जो दो बैचों में एग्ज़ाम होने वाला है। तो उसी के लिए हमने सोचा कि आपको LESSON PLAN प्रोवाइड करा दे, जिससे कि आपको पीओटी या training methodology, principle of teaching या Training methodology में आपको प्रॉब्लम ना हो, आप आसानी से अच्छे से आप LESSON PLAN बनाएं और जाकर आपका प्र-, अपना प्रेजेंटेशन दें और ज़्यादा से ज़्यादा Training methodology में नंबर प्राप्त करें। तो चलिए देर ना करते हुए हम क्या करते हैं, इस सभी पॉइंट को क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर लिखा है नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, मतलब आप जिस एन एस टी आई में अभी पढ़ाई कर रहे हैं उसका नाम होना चाहिए, उसके बाद उसका थोड़ा सा संक्षिप्त में पता होना चाहिए, उसके बाद LESSON PLAN लिखा हुआ होना चाहिए कि हाँ हम LESSON PLAN का ये फॉर्मेट है। उसके बाद है देखिए नाम, registration number, trade, TO, date, time, unit number, lesson number, lesson या यूनिट का नाम। तो देखिए नाम में क्या लिखना है, आप अपना नाम लिखना है। रजिस्ट्रेशन नंबर में आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिख सक लिख दीजिएगा। ट्रेड में आप जिस भी ट्रेड के विद्यार्थी हैं, इलेक्ट्रीशियन के हुए, फिटर के हुए, डीजल मैकेनिक हुए, जो भी आपका ट्रेड हो, यहाँ पर क्या करना है लिख देना है। यहाँ पर टीओ, टीओ का मतलब हुआ है ट्रेनिंग ऑफिसर का नाम यहाँ पर लिखना है। आपके जो भी ट्रेड के ट्रेनिंग ऑफिसर हैं उनका आपको यहाँ पर नाम लिख देना है। डेट, डेट का मतलब हुआ कि आप LESSON PLAN जो बनाए हुए हैं किस डेट को प्रेजेंट करना चाहते हैं, किस डेट को आप पढ़ाने जा रहे हैं उसका डेट होना चाहिए। टाइमिंग, टाइमिंग का मतलब हुआ कि ये जो LESSON PLAN बना हुआ है आप इसके थ्रू कितने मिनट तक आप पढ़ाने पढ़ाएंगे उसका टाइमिंग होना चाहिए। जैसे कि 45 मिनट आप पढ़ाना चाहते हैं, जानना है इस LESSON PLAN के द्वारा 30 मिनट पढ़ाने जाना है या एक घंटा, ये टाइमिंग यहाँ पर रहेगा। क्या यहाँ पर डेट, जिस डेट को आपको प्रेजेंट करना है, टाइम का मतलब कि आप कितने टाइम लेना चाहते हैं इस LESSON PLAN में। चलिए इसके बाद यूनिट नंबर की जो आप टॉपिक चूज कर रहे हैं वो किस टॉप यूनिट नंबर का है, लेसन नंबर वो किस लेसन नंबर का है। यहाँ पर लेसन और यूनिट उसका नाम होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर क्या स्पेनर हम लिख सकते हैं, वो लेसन का नाम हुआ, यूनिट का नाम हुआ, तो ऐसे मतलब टॉपिक का नाम यहाँ पर लिखा जाता है। क्या लेसन या यूनिट के जगह पर टॉपिक, आप किस टॉपिक को पढ़ाने जा रहे हैं उसका नाम होना चाहिए। जैसे स्पेनर हुआ, स्पेनर में डबल इंडेड स्पेनर को आप बताने जा रहे हैं तो ऐसे लिखना है। क्या कि मार्किंग टूल्स में आप क्या करेंगे, मार्किंग टूल्स में पंच को बताने जा रहे हैं तो ऐसे करके आपको लिखना है। चलिए इसके बाद जो अगला है वो है ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव को समझिए। ऑब्जेक्टिव का मतलब ये हुआ कि आपको यहाँ पर लिखना है कि आप अगर इस LESSON PLAN को किसी ट्रेनिंग कक्षा में पढ़ाने जा रहे हैं, क्लास में पढ़ाने जा रहे हैं, तो ये जो छात्र आपसे पढ़ेंगे, जो भी ट्रेनिंग आपसे पढ़ेंगे, तो क्या-क्या इस LESSON PLAN से आपसे द्वारा सीखा सीख सकते हैं, उसको यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर लगभग तीन ऑब्जेक्ट, लगभग तीन क्या ऑब्जेक्टिव्स लिखा जाता है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखना है, तो यहाँ पर समझिए, जैसे कि यहाँ पर आपका लेसन हुआ स्पेनर, तो स्पेनर का मतलब क्या हुआ कि आप यहाँ पर डिफिनीशन ऑफ स्पेनर, स्पेनर को नो अबाउट स्पेनर को जान जाइएगा, टाइप्स ऑफ स्पेनर को जान जाइएगा, मटेरियल ऑफ स्पेनर का जान जाइएगा, किस स्पेनर किस धातु का बना होता है। मतलब ऑब्जेक्टिव में आपको बता देना है कि बच्चों आप अगर इस क्लास को पढ़ते हैं, अच्छे से पढ़ते हैं, तो आप स्पेनर के डिफिनीशन को जान जाइएगा, आप स्पेनर कितने प्रकार होते हैं उसको जान जाइएगा, उसके साथ ही साथ कौन सा स्पेनर किस धातु का बना होता है उस सभी आप जान जाइएगा। जिससे क्या होगा, लड़का पहले ही जान जाएगा कि ये ये हमें इस LESSON PLAN के थ्रू सर पढ़ाएंगे। चलिए इसके बाद है टीचिंग एड्स। इसका मतलब हुआ कि आप अगर पढ़ाने जा रहे हैं LESSON PLAN तो किस किस की सहायता लेना चाहते हैं, जैसे बोर्ड हुआ, कि मार्कर हुआ, डस्टर हुआ, ओवरहेड प्रोजेक्टर हुआ, जो भी आपके यूज होने वाला है इस LESSON PLAN के थ्रू, तो उसको यहाँ पर क्या करना है, उसका नाम लिख देना है। इसके बाद हमारा आता है रिव्यू और लिंक। इसको समझना जरूरी है। देखिए रिव्यू और लिंक का मतलब हुआ कि रिव्यू मतलब पीछे का जो आप पढ़ाए हुए हैं कोई टॉपिक उसको थोड़ा सा बताइए, और लिंक का मतलब कि उस टॉपिक से इस टॉपिक को लिंक कीजिए। जैसे कि हम क्या करते हैं, हमारा टॉपिक जो हुआ कि मान लीजिए पिस्टन रिंग है, क्या है, पिस्टन रिंग है, तो हमको क्या रिव्यू कैसे देंगे, तो इससे पहले हमने पिस्टन को पढ़ा था, उसमें हम आपको बताए थे कि पिस्टन के जो ऊपरी ग्रूव होते हैं उसमें पिस्टन रिंग बने होते हैं और उन ग्रूव में पिस्टन रिंग लगाया जाता है। तो उन्हीं पिस्टन रिंग के बारे में हम इस LESSON PLAN के थ्रू या इस क्लास में हम पढ़ेंगे। तो ये हुआ हमारा रिव्यू और लिंक। इसके बाद अगला जो है उसको हम देखते हैं। देखिए अगला जो है वो है आता है हमारा मोटिवेशन। रिव्यू और लिंक देने के बाद हमारा आता है अगला पॉइंट, अगला पार्ट मोटिवेशन। मोटिवेशन क्या होता है इसको समझिए। मोटिवेशन का मतलब हुआ कि आप जो भी लेसन पढ़ाने जा रहे हैं, जो भी लेसन पढ़ाने जा रहे हैं, जो भी टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं, तो उसको आप बताइए कि इस टॉपिक को पढ़ना क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों इम्पोर्टेंट है कि हाँ इस टॉपिक को आप, आपको पढ़ना अच्छी से चाहिए, इसको आपको बताना है। और इसके लिए आपको क्या करना है, एक उदाहरण देना है। कैसा उदाहरण, जो हम दैनिक जीवन में हमारे साथ जो भी घटनाएँ घटती है उससे संबंधित एक इस टॉपिक से रिलेटेड एक उदाहरण दे देना है, जिससे क्या होगा, लड़का अपने भाषा में समझ में जाएगा और प्रेरित भी हो जाएगा आपको से, और अच्छा से आपको पढ़ेगा, आपको सुनेगा। ठीक, इस यही हुआ हमारा मोटिवेशन। चलिए इसके बाद जो है आया है हमारा टॉपिक, information और स्पॉट शीट। ये क्या होता है इसको समझिए। देखिए टॉपिक का मतलब हुआ कि आप यहाँ से हमारी चालू होती है स्टडी देने की, टीचिंग कराने की प्रक्रिया। देखिए टॉपिक में आप लिखेंगे डिफिनीशन, जो भी आपको यहाँ पर डिफिनीशन हो सकता है, डिफिनीशन इसमें क्या लिखना है, देखिए डिफिनीशन में आप लिख सकते हैं जो भी आपका टॉपिक है उसको थोड़ा सा डिफाइन कर दीजिए। ठीक, उसके बाद स्पॉट शीट में क्या कि अगर आप फिगर की सहायता से या टेबल की सहायता से, जो जिसकी भी सहायता से आप यहाँ पर बताना चाहते हैं, इस डिफिनीशन को समझाना चाहते हैं, उसको थोड़े से नाम लिख देना कि हम फिगर के द्वारा इस डिफिनीशन को समझाने वाले हैं। बस यहाँ पर हुआ। यहाँ पर देखिए टाइप्स लिख दीजिए कि टाइप्स, यहाँ पर पूरे टाइप्स का प्रकार लिख दीजिए कि कौन कौन से टाइप्स के स्पैनर होते हैं, उन सभी को नाम लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर क्या लिखना है कि फिगर, मतलब उन सभी को हम फिगर के द्वारा बताएंगे कि ये डबल एंडेड स्पैनर हुआ, ये रेचेट स्पैनर हुआ, मतलब इन सभी को क्या करना है, फिगर के थ्रू दिखाना है। इसके बाद देखिए, इसके बाद यहाँ पर आप लिख सकते हैं मटेरियल, मतलब कि जो भी ये स्पैनर है वो किस मटेरियल का बना होता है उसको यहाँ पर लिख देंगे, डिफाइन कर देंगे थोड़ा उस मटेरियल के बारे में। तो ऐसे करके हमें क्या लिखना पड़ता है, information, टॉपिक और स्पॉट शीट में। इसके बाद लिखने के बाद जस्ट उसके बाद यहाँ से आपकी कंप्लीट हो जाती है देन स्टडी कराने की, टीचिंग कराने की प्रक्रिया। उसके बाद जो अगला पार्ट आया वो है हमारा समरी। समरी का मतलब क्या होता है, समरी का मतलब होता है कि आपने अभी तक जितना कुछ पढ़ाया उसको एकदम कम शब्दों में यहाँ पर आपको प्रेजेंट कर देना है। मतलब एक कम शब्दों में आपको इस पूरी जितने भी टॉपिक पढ़ाया है उसको बच्चों के सामने आपको क्या करना है, उसको रिवीजन करा देना है, रिवाइज करा देना है। जैसे कि हमने स्पेनर को पढ़ा तो स्पेनर एक टूल होता है जिसका उपयोग हम इंजीनियरिंग वर्कशॉप में करते हैं, जो निम्न प्रकार के होते हैं और ये इस मटेरियल के बने होते हैं। तो ऐसे करके हम समरी देते हैं। समरी देने के बाद जस्ट इसके बाद कंप्लीट हो जाता है हमारी पढ़ाने की प्रक्रिया। उसके बाद आता है क्वेश्चनिंग। क्वेश्चनिंग का टॉपिक पॉइंट, मतलब कि इसमें आपको क्या करना है, बच्चों से इससे पहले आपको डाउट क्लियर कर लेना है कि आपको कोई डाउट है कि नहीं। उसके बाद आपको क्वेश्चन करना है उनसे। तो क्वेश्चन दो प्रकार से करना है, एक क्यूज क्वेश्चन और एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन। देखिए क्यूज क्वेश्चन का मतलब हुआ कि आपको यहाँ पर क्यूज क्वेश्चन का मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पर देना है, यहाँ पर ऑप्शन लिख देना है, उसके बाद बच्चों से पूछना है। मतलब लगभग आपको कम से कम पाँच क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के होने चाहिए। और क्वेश्चन पूछने का प्रक्रिया क्या होता है इसको समझिए। क्वेश्चन सबसे पहले आपको क्या करना है, बोल देना है, उसके बाद किसी एक बच्चे को उठाकर पूछना है। ऐसा नहीं कि किसी लड़के को उठा दीजिए उसके बाद आप पूछिए, ये गलत हो जाता है। आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन को पूछ लेना है, उसके बाद बच्चे को उठाकर पूछना है और कुछ टाइम देना है क्या क्वेश्चन पर विश्लेषण करने के लिए बच्चों के लिए। चलिए इसके बाद होता है क्वेश्चन सब्जेक्टिव में, मतलब कि जो स्पैनर है आप बताइए कितने प्रकार के होते हैं, रैचेट स्पैनर का हम प्रयोग कहाँ करते हैं, तो ये सब क्वेश्चन इस क्वेश्चन में आएंगे, सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में। इसके बाद आता है हमारा असाइनमेंट। असाइनमेंट क्या होता है? असाइनमेंट मत एक सीट होता है जिसमें क्वेश्चन लिखे होते हैं, मतलब आप इस एक तरह से कह सकते हैं कि आप जो भी बच्चे आपसे पढ़े हैं उनको होमवर्क के लिए आपको असाइनमेंट देना पड़ता है। उसमें कुछ क्वेश्चन होते हैं, पाँच या छः क्वेश्चन आएंगे जिनको लड़के जाएंगे घर पे और उसको information sheet से देखकर अपने शब्दों में उसको लिखेंगे और फिर से आपको लाकर चेक कराएंगे। तो यहाँ पर सिंपल क्या लिखना है, सी द assignment sheet. हम आपको पूरी बताएंगे कि assignment sheet कैसे बनाना है, DEMONSTRATION_PLAN कैसे बनाना है, information sheet कैसे बनाना है, इन सभी को हम बताएंगे अलग-अलग वीडियो में। बस इस video में हम क्या पढ़ रहे हैं, LESSON PLAN के फॉर्मेट को, और उसके बाद LESSON PLAN के हर, ये हर एक ट्रेड पर दो-दो टॉपिक पर हम आपको प्रोवाइड कर LESSON PLAN बनाकर। चलिए इसके बाद है नेक्स्ट टॉपिक। अब असाइनमेंट तो सीधे असाइनमेंट लिख दे कि आप जाइए असाइनमेंट को देखिए, उससे उसका क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए, जो डाउट हो वो फिर से हमसे आकर अगले क्लास में पूछिएगा। नेक्स्ट टॉपिक का मतलब हुआ कि आप इसके बाद कौन सा टॉपिक पढ़ाने वाले हैं उसको आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक, यहाँ पर जैसे कि आज हमने पिस्टन पढ़ाया, कल हम पिस्टन रिंग पढ़ाएंगे या कनेक्टिंग रॉड पढ़ाएंगे, ये सब क्या होगा हमारा इसमें नेक्स्ट टॉपिक में रहेगा। और studyzonehub का मतलब हुआ कि आप अभी स्टडी जोन यूट्यूब चैनल पर इस video को देख रहे हैं जो iti cits apprentice संबंधित स्टडी video के साथ साथ information भी देता है, तो इसलिए आप इस channel को Subscribe अवश्य कर लीजिए। चलिए मिलते हैं और video के साथ और भी जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।